नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं अनुष्का और आज के इस वीडियो में आप सभी के साथ गवर्नमेंट जॉब से जुड़ी हुई अपडेट शेयर करने वाली हूं। तो आज की इस वीडियो को आप सभी अंत तक देखें, वीडियो पसंद आती हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब अवश्य करें। तो जैसा कि आप सभी देख सकते हैं, ये जो अपडेट मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ ये गवर्नमेंट जॉब से जुड़ा हुआ है। तो जितने भी ग्रेजुएट कैंडिडेट्स हैं जो कि अप्लाई करना चाहते हैं एक गवर्नमेंट जॉब के लिए, तो मैं आप लोगों को यहाँ पे अपडेट बताने वाली हूँ कि कब कौन सा रिक्रूटमेंट है, कौन से मंथ में आने वाला है, आपका एग्जाम कब होगा, ये सारी अपडेट मैं इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। तो प्लीज़ वीडियो पर आप सभी लास्ट तक बने रहें एंड प्लीज़ इस वीडियो को आप सभी लाइक ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। एंड अगर आपको कोई अपडेट चाहिए होती है तो यहाँ पे हमारा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पे आप नोट डाउन कर सकते हैं नंबर, आप टेलीग्राम चैनल पे हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। बात करते हैं गवर्नमेंट से जुड़े हुए Examination के बारे में। तो देखिए एसएससी सीएचएसएल का जो एग्ज़ाम डेट है वो जुलाई 2024 में आपका एग्ज़ाम कंडक्ट किया जाएगा। फॉर्म्स जो है वो ऑलरेडी फिलअप करा दिए गए हैं। आपको मैं बता दूं कि एसएससी सीजीएल का जो फॉर्म है ये आपका एग्ज़ाम होगा सितंबर 2024 में। प्लीज़ आप लोग अपने जो भी Examination के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं नोट डाउन इसे कर लें कि आपका Examination जो है बेसिकली कौन से मंथ में होने वाला है। देखिए एसएससी सीपीओ का जो Examination है ये आपका अक्टूबर से नवंबर 2022, 2024 के बीच में करा दिया जाएगा। मतलब आप मान के चलिए कि दिवाली से पहले और दुर्गा पूजा के बाद में ये Examination आपका कंडक्ट करा दिया जाएगा। अक्टूबर नवंबर तक में ये कंडक्ट हो जाएगा। एसएससी एमटीएस का अगर आपने फॉर्म फिलअप करना है तो देखिए इसका जो Examination है वो अगस्त 2024 तक कंडक्ट हो जाएगा। एसएससी जीडी कांस्टेबल 2024 का जो है Examination ये जून 2024 तक कंडक्ट करा दिया जाएगा। एसएससी स्टेनोग्राफर की बात करते हैं तो देखिए एसएससी स्टेनोग्राफर का जो है ये Examination भी अक्टूबर से नवंबर के बीच में कंडक्ट करा दिया जाएगा। आरआरबी जेई के बारे में बात करते हैं तो देखिए आरआरबी जेई जो है वो Examination दिसंबर में होगा, दिसंबर 2024 में। आरआरबी एनटीपीसी के बारे में बात करते हैं तो देखिए जुलाई से लेकर के सितंबर तक में आपका Examination कंडक्ट करा दिया जाएगा। ठीक है, अब बात करते हैं नाबार्ड ग्रेड ए के बारे में। तो देखिए नाबार्ड ग्रेड ए का जो Examination है ये जून से जुलाई तक में कंडक्ट करा दिया जाएगा। आईएफएससीए ग्रेड ए का जो Examination है ये भी जून जुलाई तक कंडक्ट करा दिया जाएगा। ठीक है, आईआरडीएआई का जो Examination है असिस्टेंट मैनेजर का, ये आपका Examination जून 2024 तक कंडक्ट करा दिया जाएगा। R R B I grade B का जो Examination है ये जून से लेकर के आपका जुलाई तक में कंडक्ट करा दिया जाएगा। सेबी का जो ग्रेड ए का जो Examination है ये भी आपका जून तक में कंडक्ट करा दिया जाएगा। F C I A G three twenty twenty four का जो आपका Examination है that is also आपका सितंबर से अक्टूबर तक में कंडक्ट करा दिया जाएगा। L I C A A O के बारे में बात करें तो इसका जो फॉर्म है वो आप लोगों को फिलअप करना होगा और Examination अक्टूबर से लेकर के नवंबर तक में कंडक्ट कराया जाएगा। S S B I clerk के बारे में बात करें तो ये आपका Examination दिसंबर में होगा, अपकमिंग दिसंबर 2024 में। आई बी पी एस का जो Examination है आपका आर आर बी पी ओ का, ये भी आपका अगस्त 2024 तक कंडक्ट करा दिया जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं तो देखिए I B P S R R B clerk का जो है ये आपका अगस्त 2024 तक कराया जाएगा। I B P S P O का जो Examination है वो अक्टूबर 2024 में होगा। I B P S S O का जो फॉर्म है वो आपका प्रोवाइड कर दिया जाएगा और इसका जो बेसिकली Examination है वो नवंबर में कंडक्ट कराया जाएगा। बात करते हैं I B P S clerk के बारे में, तो ये Examination आपका अगस्त 2024 में कंडक्ट कराया जाएगा। तो ये कुछ लिस्ट हैं जो कि आपके Examination गवर्नमेंट जॉब्स के, जो कि ग्रेजुएशन बेस्ड पर आप यहाँ पे फिलअप करते हो और बहुत सारे रिक्रूटमेंट हर साल करे जाते हैं। सो होपफुली कि आपको आज की हमारी वीडियो पसंद आई होगी और आप लोग अपना प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दीजिए फ्रेंड्स। अगर आप तक अभी नहीं, अभी तक आपने प्रिपरेशन करना स्टार्ट नहीं किया है, नोट्स नहीं बनाए हो, तो प्लीज़ अभी से पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए। And all the best to every aspirant. ठीक है, तो आज की इस वीडियो में इतना ही। इसी के साथ जय हिंद, वंदे मातरम।